आपने अंडा करी तो बहुत बार बनाई होगी और बहुत बार खाई भी होगी, बट आपने कभी Anda bhurji Gravy बनाई है? एक बार आप खा लेना, आपके मुंह से केवल एक ही शब्द निकलेगा।
Nice.
Hello friends, welcome back to my channel MummykiAdviceAasefunkiRecipe में आप सबका स्वागत है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आसिफुन। ये दो अंडे हैं, उसमें थोड़ा सा ही नमक डाल के मैंने अच्छे से उसको बीट कर लिया है। आठ दस कड़ी लहसुन और अदरक को अच्छे से कूट लेना। अभी अंडे में नमक थोड़ा ही डालना, because आगे हम अलग ग्रेवी में नमक डालने वाले हैं, तो वो प्रोसेस आप याद रखना। तो एक पैन में थोड़ा तेल डालना, ज़्यादा भी तेल डालने की ज़रा भी ज़रूरत नहीं है। और जो दो अंडे हैं ना, आमलेट डालना, बट आमलेट डालने के बाद जल्दी उसको चम्मच से घुमाते रहना, because हमको जो एक भुजी है एकदम छोटी एंड खिली खिली चाहिए। आप वीडियो में देख सकते हो मैं किस तरह कर रही हूँ। स्लो टू मीडियम गैस पे करना, हाई फ्लेम पे जरा ही मत करना, नहीं तो फिर आपकी भुजी नहीं बनेगी मेरे जैसी और एकदम आमलेट बन जाएगा। आप देख सकते हो एकदम खिली खिली एंड छोटी हमारी भुजी बनी है। बस अभी उसको अलग से प्लेट में, कटोरे में, जिसमें भी आपको निकालना हो निकाल देना। वापस वो पेन लेना, अभी उसमें तेल, बटर, घी आपको जो भी डालना हो तो डालना। बटर डालो तो साथ में थोड़ा तेल डालना ताकि बटर हमारा जल ना जाए। अभी उसमें आधा चम्मच जीरा, दो चार लौंग और काली मिर्च के दाने डालना। वो थोड़े अच्छे से हो जाए तो उसमें डालना एक कटी हुई हरी मिर्च के टुकड़े और दो कटी हुई प्याज। एकदम स्लो टू मीडियम गैस पे अच्छे से भूनना। और ये एक बार रेसिपी ज़रूर ट्राई करना, आपकी फैमिली में ये सबको पसंद आएगी। और जो हमने अदरक एंड लहसुन कूटा था ना बिना नमक के, अभी मैंने नमक नहीं डाला, बिना नमक के कूटा था, वो इसमें डाल देना और अच्छे से मिक्स करना ताकि जो लहसुन एंड अदरक का कच्चापन है और जो प्याज का कच्चापन है वो सब निकल जाए। आप देख सकते हो प्याज एंड लहसुन का कच्चापन निकल गया है। तो अभी इसमें दो कच्चे टमाटर है उसकी प्यूरी डालना, मैंने बॉईल नहीं किया। और उसमें डालना थोड़ी सी हल्दी पाउडर, because अभी हम मसाले करने वाले हैं, तो आधा चम्मच के आसपास डालना हल्दी पाउडर और एक चम्मच डालना धनिया पाउडर। और अभी मैं आपको एक ही बात बोलती हूँ,
लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे।
धनिया पाउडर डालने के बाद इसमें ऐड करना एक से डेढ़ चम्मच कश्मीरी मिर्च पाउडर, ताकि जो ग्रेवी का कलर है वो बहुत ही अच्छा आएगा।
और इसमें डालना है आधा चम्मच गरम मसाला। आप होममेड बाहर का कौन सा भी गरम मसाला ले सकते हो। अभी इसमें डालना है थोड़ी हमारी प्यारी सी कोतमीर बेन, हाँ वो टेस्ट मस्त आएगा। और उसको बहुत अच्छे से भूनना ताकि तेल छूटने लगे, टमाटर कच्चे हैं, जो भी कच्चा मसाला है वो सब अच्छे से भुन जाए। अभी तक हमने नमक नहीं डाला था तो टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डाल देना नमक। और इसको बहुत अच्छे से भुनना ताकि तेल, बटर, घी जो भी आपने डाला हो वो अच्छे से भुन जाए। अभी इसमें डालना पानी, मैंने मिक्सर में पानी डाला है और इसको ढक के थोड़ा उबाल आने के लिए रख देना। आप देख सकते हो मैंने ढक के रखा था और अच्छे से इसमें ग्रेवी में उबाल हमारा आ गया है। आपको लगे उबाल आ गया है तो इसमें ऐड करना आधी छोटी चम्मच कसूरी मेथी। और ये एक बार रेसिपी ज़रूर ट्राई करना, आपके घर में ये Anda bhurji Gravy ज़रूर पसंद आएगी सबको, एक बार ज़रूर ट्राई करना। और जो हमने भुजी पका के रखी थी वो ऐड करना। पर पानी आपको लगता होगा मैंने ज़्यादा डाला है, नहीं, वो एक तो लिक्विड है, थोड़ी ग्रेवी रहेगी, प्लस जो ये भुजी है ना वो पानी भूखी रहती है ना तो वो पानी बहुत हमारा पी लेगी। तो इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ी इसमें डालना कोतमीर और इसको पाँच से सात मिनट ढक के रखना। और ये आप ट्राई, ट्राई रेसिपी ज़रूर करना कि आपने इसको किसके साथ सर्व किया है, मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। तो पाँच से सात मिनट रखने के बाद बस हुआ, गैस को कर देना बंद और इसको निकालना सर्विंग बाउल में। ये थोड़ी ग्रेवी टाइप है, इसके लिए इसका नाम है Anda bhurji Gravy, एक बार ज़रूर बनाना। तो बस सर्विंग बाउल, सर्विंग प्लेट, इसके साथ लच्छा पराठा, नान, बटर पराठा सब बहुत मस्त लगते हैं। ऊपर से डालना हमारे कोतमीर जो सब डालते जाए। मुझे कमेंट में ज़रूर बताना ये रेसिपी आपको पसंद आई कि नहीं आई। I hope so you like this my video. Subscribe to my channel, click the bell icon. Okay, bye, Allah Hafiz.